Data entry, typing job, freelance या फिर Work from home. दोस्तों डेटा एंट्री और टाइपिंग जॉब करने के लिए क्या सिर्फ और सिर्फ लैपटॉप और कंप्यूटर से ही किया जा सकता है? क्या मोबाइल से हम लोग data entry work कर सकते हैं, टाइपिंग जॉब कर सकते हैं, freelance वर्क कर सकते हैं? फ्रेंड्स बिल्कुल भी हम लोग मोबाइल से ही data entry, typing job, graphic design, ये सभी टाइप्स का वर्क जो है, freelance वर्क जो है हम लोग कर सकते हैं। और बिल्कुल भी मैं पूरा का पूरा आपको लाइव दिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपने smartphone से ही डेटा एंट्री करके, टाइपिंग करके डेली का 1000 से लेके 3000 तक अर्न कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, बिल्कुल भी मैं आपको लाइव सब कुछ करके दिखाऊंगा कि कैसे आप account को बनाएंगे, कैसे प्रोफाइल को सेट करेंगे, कैसे project के लिए बिडिंग कर सकते हैं और वहां पे पैसा आप रिसीव कर सकते हैं। पूरा का पूरा आपको लाइव दिखाऊंगा, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिए। वैसे तो दोस्तों मैंने कई अलग-अलग freelance website का काफ़ी डिटेल से वीडियो बना के अपलोड किया है, तो अगर आप चाहते हैं वो सब website को सीखने के लिए तो बिल्कुल भी वीडियो के सेक्शन में जाके वो सब वीडियो को देख सकते हैं। अब सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं दोस्तों कि इस पे कौन-कौन से लोग काम कर सकते हैं, क्या स्किल्स का रिक्वायरमेंट है और फिर क्या एज होना चाहिए। तो सबसे पहले क्वालिफिकेशन, तो देखिए इस पे कोई भी क्वालिफिकेशन का रिक्वायरमेंट नहीं है, यहाँ पर एट पास भी काम कर सकता है, सिर्फ और सिर्फ आपको स्किल्स आना चाहिए। अब स्किल्स कौन-कौन सा है, तो फ्रेंड्स कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी आपको काम आता है तो ऑलमोस्ट सभी तरीके का वर्क freelance पे आता है। जैसे जनरल में बताऊं तो डेटा एंट्री का दोस्तों सबसे ज़्यादा project आता है। और डेटा एंट्री में क्या है तो सिंपली एक्सेल पे काम होता है, वर्ड पे काम होता है, टाइपिंग होता है, यही सब होता है। तो बहुत ही बेसिक है दोस्तों, एक एक पेज का, जी हाँ फ्रेंड्स, एक एक पेज का आपको एक हज़ार पंद्रह सौ रुपया ऐसे आपको यहाँ पे पैसा मिलता है। आपको लगता होगा कि एक पेज का एक हज़ार और पंद्रह सौ रुपया ये तो बहुत ज़्यादा है। फ्रेंड्स वाकई में इंडिया के लिए ये पैसा बहुत ज़्यादा है, लेकिन freelance पे दोस्तों इंटरनेशनल क्लाइंट होते हैं, इंटरनेशनली आप काम करते हैं, जैसे यूएस, यूके, अलग-अलग कंट्री के लिए आप काम करते हैं और वहाँ पे एक हज़ार पंद्रह सौ रुपया ये बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है। तो आप समझ सकते हैं कि आप इंडिया में बैठ के, आप अपने घर में बैठ के और यूएस, यूके के लिए काम कर सकते हैं। तो ये सबसे बड़ा अपॉर्चुनिटी आपको मिलता है और बिल्कुल भी आपको इसके लिए बहुत कुछ नहीं सीखना है। जैसे अगर आपको website नहीं आता है, कोडिंग नहीं आता है, कोई बात नहीं है, सिर्फ आप डेटा एंट्री करके एक ठीक ठाक पैसा को कमा सकते हैं, और वो भी दोस्तों सिर्फ और सिर्फ smartphone से। जी हाँ दोस्तों, smartphone से ही हम लोग यहाँ पे काम को कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको पूरा लाइव दिखाता हूँ। अब दोस्तों एक चीज़ और, मैंने एक छोटा सा गिवअवे रखा है आप सभी के लिए, तो बिल्कुल भी इस गिवअवे में आप सभी जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल स्टेप है और सभी कोई जो है यहाँ पे जीत भी सकता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कोई भी कंडीशन नहीं है कि पाँच लोग, दस लोग या बीस लोग जो है वही लोग जीतेंगे, नहीं। और जो मैंने कंडीशन दिया है उसे आप फुलफिल करते हैं तो बिल्कुल भी आप कैश जीत सकते हैं दो सौ रुपया। तो कंडीशन क्या है इसको जान लीजिए। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर देना है एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। ये दूसरा कंडीशन हुआ। और तीसरा कंडीशन, जी हाँ दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, तीसरा कंडीशन, तीसरा कंडीशन है कि इस वीडियो पे चालीस हजार कमेंट आना चाहिए। अब ये कैसे करेंगे आप, मुझे नहीं मालूम है, बिल्कुल भी आप कर सकते हैं। अपने फ्रेंड सर्कल में इस वीडियो को शेयर कीजिए। चालीस हजार कोई बहुत बड़ा नंबर नहीं है। एंड आप मल्टीपल कमेंट कर सकते हैं, मतलब एक से ज्यादा कमेंट आप कर सकते हैं। और जो आपने कमेंट किया है उस पर जब चालीस लाइक पुट जाएगा, मतलब आपके कमेंट पे चालीस लाइक आ जाएगा, तो आप इस गिवअवे में क्वालिफाई कर जाएंगे। मीन्स आप यहाँ पे जीत जाएंगे दो सौ रुपया कैश। और बिल्कुल भी जैसे ही आप मुझे ईमेल के माध्यम से या फिर कमेंट के माध्यम से अपना स्क्रीनशॉट भेजिएगा तो इंस्टेंट आपके अकाउंट पे पैसा को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अब चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ओपन कर लेंगे दोस्तों क्रोम ब्राउजर को एंड यहाँ पर दोस्तों आके सर्च करेंगे freelancing डॉट इन या फिर freelancer डॉट कॉम। यहाँ पर देखें freelancer डॉट कॉम है तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे। अब देखें पूरा डैशबोर्ड खुल चुका है freelancer का। तो एक बार ये सबको आप बढ़िया से एक बार चेक कर लें, देख लें। तो सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, हम लोग साइन अप करेंगे, तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे एंड सिंपली यहाँ पे दोस्तों हम एक ईमेल को डालेंगे और फिर दोस्तों यहाँ पे एक पासवर्ड को करेंगे क्रिएट, देन उसके बाद ज्वाइन freelancer पे क्लिक कर देंगे। तो ये बहुत बेसिक सा स्टेप है, मैंने ऑलरेडी freelance को ज्वाइन किया हुआ है। तो सिंपली हम यहाँ पे लॉग इन करेंगे। इस टाइप से ये ओपन हो रहा है। अब ऊपर में देख लें तो यहाँ पे है दोस्तों नोटिफिकेशन और यहाँ पे है मैसेज, ठीक है ना। आप जो भी कन्वर्सेशन करेंगे project से रिलेटेड तो ये मैसेज का आइकन है, या यहीं से आप करेंगे। और नीचे आते हैं दोस्तों तो आ, सबसे पहले हम आते हैं यहाँ पे, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों प्रोफाइल से रिलेटेड, अकाउंट से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन होगा। जैसे आ, मैंने तो ऑलरेडी यहाँ पे प्रोफाइल को ऐड किया हुआ है, प्रोफाइल को सेटिंग किया हुआ है, मैं फिर भी आपको पूरा डिटेल दिखा देता हूँ। तो सिंपली यहाँ पे हम व्यू प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे और फिर दोस्तों आते हैं यहाँ पे एडिट प्रोफाइल पे। तो एडिट प्रोफाइल पे क्या है, अगर आप फर्स्ट टाइम ज्वाइन करते हैं freelancing डॉट इन को तो ये सब जो है इनिशियल में ही आपसे पूछ लेगा। जैसे यहाँ पे एक इमेज को लगाना है, कवर इमेज को लगाना है और फिर दोस्तों एक प्रोफाइल इमेज को लगाना है, प्रोफाइल फोटो को लगाना है। तो प्रोफाइल फोटो दोस्तों थोड़ा सा प्रोफेशनल होना चाहिए, बढ़िया फोटो एक लगाइए। उसके बाद यहाँ पर आवरली रेट, ठीक है ना, आप आवरली क्या चार्ज करने वाले हैं अपने काम के लिए, ठीक है, तो उस चीज़ को आप यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। उसके बाद है यहाँ पे प्रोफेशनल हेडलाइन, तो एक छोटा सा हेडलाइन जो है आपको अपने बारे में यहाँ पे ऐड करना है कि आप क्या हैं, क्या करते हैं, क्या आपकी क्वालिफिकेशन है, ठीक है ना। तो तीन चार लाइन में ही आपको वो पूरा बात को लिख देना है। एंड फिर दोस्तों है यहाँ पे समरी, तो समरी में अपने बारे में डिटेल से लिखे, यहाँ पे आप जितना चाहें उतना लिख सकते हैं, काफ़ी बड़ा यहाँ पे स्पेस मिलता है आपको। उसके बाद में और भी कुछ है यहाँ पे, पोर्टफोलियो है एंड रिव्यू है, तो ये सबको हम लोग ऐड कर सकते हैं। Experience, education, qualification, publication, certification, ठीक है ना, ये सबको यहाँ पे हम लोग ऐड कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों यहाँ पे स्किल्स, तो स्किल्स को यहाँ पे आपको ऐड करना है, ठीक है ना। जैसे मैंने यहाँ पे ऐड किया है website design, copy writing, data entry, WordPress and article writing.
तो यहाँ पर 20 स्किल्स को ऐड करने का ऑप्शन मिलता है। तो फ्रेंड्स अलग-अलग हम लोग यहाँ पे 20 स्किल्स को ऐड कर सकते हैं। तो बिल्कुल भी आपके अंदर जो भी स्किल्स है, आपको जो कुछ भी आता है वो सबको आप ऐड कीजिए। आप जितना ज़्यादा स्किल्स को ऐड करेंगे उतना ज़्यादा चांसेस होगा कि आपको project मिलेगा एंड उतना ही ज़्यादा आपको यहाँ पे अलग-अलग project शो होगा। और यही है दोस्तों प्रोफाइल सेटिंग। उसके बाद है दोस्तों पेमेंट सेटिंग। आप जब काम करेंगे तो पेमेंट को कैसे लेंगे, ठीक है ना। तो इसके लिए दोस्तों आना है सेटिंग पे, और जैसे ही सेटिंग ओपन होगा तो देखिए यहाँ पे अलग-अलग आपको ऑप्शन दिख जाएगा। जैसे आप यहाँ पे मेंबरशिप भी ले सकते हैं एंड यहाँ पे है दोस्तों पेमेंट एंड फाइनेंस। तो उसके बाद आ जाएगा यहाँ पे पेमेंट मेथड, ठीक है ना। पेमेंट मेथड में क्या है कि एड पेमेंट मेथड, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों आप अपने डेबिट और क्रेडिट कार्ड को ऐड कर सकते हैं। और दूसरा पेमेंट गेटवे है यहाँ पे पेपॉल, ठीक है ना। पेपॉल क्या है, तो पेपॉल जो है एक पेमेंट गेटवे है, एक पेमेंट एक्सेप्ट सर्विस है जो कि इंटरनेशनल है। जैसे हम लोग इंडिया में पेटीएम, पेफोन, गूगल पे को यूज करते हैं, वैसे ही क्या है इंटरनेशनल मार्केट में पेपॉल यूज होता है। चूँकि freelance पे इंटरनेशनल क्लाइंट होते हैं तो इसलिए यहाँ पे आपको पेपॉल का भी ऑप्शन मिलता है। लेकिन पेपॉल का आपके पास account नहीं है, हालांकि पेपॉल का account बनाना बहुत ही सिंपल है, तो कोई बात नहीं है, सिंपली अपना आप डेबिट एंड क्रेडिट कार्ड को इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे टैक्स से रिलेटेड इंफॉर्मेशन होगा। तो जैसे यहाँ पे जीएसटी को ऐड करना है तो अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो उसे आप ऐड करेंगे, या फिर सिंपली आप पेन नंबर को भी यहाँ पे ऐड कर देंगे। अब सिंपली आते हैं दोस्तों होम पे। अब सिंपली आएंगे दोस्तों यहाँ पे सर्च पे एंड यहाँ पे है दोस्तों फ्रीलांसर्स project एंड कॉन्टेस्ट। तो सिंपली हम यहाँ पे क्लिक करेंगे project पे। अब देखिए जो भी हमने स्किल्स को डाला था उसके अकॉर्डिंग टू यहाँ पे ये बहुत सारा अलग-अलग project को शो कर देगा। तो बिल्कुल भी मैं आपको यहाँ पे पूरा डिटेल से दिखाने वाला हूँ। एक project को मैं ओपन करता हूँ और उसमें फिर कैसे बिडिंग करते हैं ये सब कुछ मैं आपको बिल्कुल भी लाइव दिखाता हूँ। और यहाँ पर देखें प्रोफेशनल रिज्यूम राइटर, तो सिर्फ और सिर्फ आपको टाइपिंग आता है तो ये काम आप कर सकते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो इस टाइप से इसका पूरा डिटेल यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है ना। 10 से 15 यूरो जो है पर आवर ये पे करेंगे। अब आपको लगता होगा कि 10 से 15 यूरो, वन यूरो इक्वल टू कितना इंडियन रुपीस होता है, तो सिंपली आप देखें, मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं वन यूरो इक्वल टू होता है 88 रुपीज़। वहाँ पे है दोस्तों 10 से 15 डॉलर, ठीक है ना। हम 10 ही लेते हैं यहाँ पे। तो देखिए पर आवर जो है आठ सौ अस्सी रुपया और हायर जो है कितना है, पंद्रह है, तो देखिए तेरह सौ बीस रुपया। तो पर आवर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे एक हज़ार से लेके और फिर तेरह सौ रुपया तक हम लोग अर्न कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ टाइपिंग करके, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है need a professional resume writer that can start ASAP, ठीक है। स्किल्स की रिक्वायरमेंट क्या है, तो कॉपी राइटिंग, ठीक है ना, सिर्फ और सिर्फ आपको राइटिंग का यहाँ पे स्किल्स चाहिए। आप सिंपली इस प्रोजेक्ट के लिए बिडिंग जो है वो कैसे करना है, तो देखिए बिडिंग से रिलेटेड यहाँ पे आपको दिख जाएगा एंड ये कहाँ का क्लाइंट है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा। देखिए अबाउट द क्लाइंट, ठीक है ना, यूके का क्लाइंट है दोस्तों, यूनाइटेड किंगडम का क्लाइंट है एंड पूरा इसका यहाँ पे इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। तो आ, सिंपली हम आ, बिडिंग का जो प्रोसेस है वो आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए आवरली जो है, आवरली रेट जो है ये एवरेज ले लिया है कितना, थर्टीन यूरो, ठीक है। तो ठीक है, दस से पंद्रह था तो थर्टीन ले लिया है। हम चाहें तो इसको चेंज भी कर सकते हैं। आ, सिंपली हम यहाँ पे डाल दे रहे हैं दोस्तों दस यूरो, ठीक है, टेन यूरो, ओके। एंड यहाँ पे है दोस्तों वीकली लिमिट फोर्टी आवर्स, मतलब एक सप्ताह में हम फोर्टी आवर्स काम करेंगे। ऑलमोस्ट छः घंटा डेली हुआ और एक घंटा का मिल रहा है दोस्तों यहाँ पे वन थाउजेंड। तो आप समझ सकते हैं डेली का आप यहाँ पे सिक्स थाउजेंड अर्न कर सकते हैं। आप सिंपली चाहें तो इसे भी चेंज कर सकते हैं, बट ठीक है ये। एंड यहाँ पे दोस्तों लिखना है डिस्क्राइब योर प्रपोजल, तो एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन को ऐड कीजिए। I am expert in data entry work and it's related all work, so I want to give me this project for better way. तो आप अपने अकॉर्डिंग टू यहाँ पर एक प्रपोजल को लिख सकते हैं। एंड सिंपली आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है प्लेस ए बिड, तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो इस टाइप से देखें इस प्रोजेक्ट के लिए हमने बिडिंग कर दिया और यहाँ पर ये पूरा शो कर देगा इस प्रोजेक्ट के लिए हमने पर आवर टेन यूरो का डिमांड किया है। और इस प्रोजेक्ट के लिए कौन-कौन से लोग जो हैं बिडिंग किए हैं तो यहाँ पर पूरा जो है दिख जाएगा, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। आप चाहें तो इसे पहले भी देख सकते हैं ताकि आपको एक आइडिया आ जाए कि मुझे बिडिंग जो है वो कितना करना है, कितना पर आवर डिमांड करना है, क्या लिखना है। तो एक आइडिया के लिए जो है आप ये सबको एनालाइज कर सकते हैं, देख सकते हैं। और जैसे ही बिडिंग टाइम ख़त्म होगा, बिडिंग के लिए क्लाइंट जो है एक हफ्ता, पाँच दिन, छः दिन ऐसे टाइम देता है। तो जैसे ही ये टाइम ख़त्म होगा तो किसी एक पर्सन को ये प्रोजेक्ट मिल जाएगा। और जब प्रोजेक्ट आपको मिलेगा तो आप उस क्लाइंट से, अ, मेल के थ्रू या फिर डायरेक्ट यहाँ पे मैसेज है तो इसके थ्रू यहाँ पे कन्वर्सेशन कर सकते हैं, उससे बात कर सकते हैं। और इस टाइप से आप अलग-अलग प्रोजेक्ट को लेके यहाँ पे काम को कर सकते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे freelancing डॉट इन पे account को कैसे सेटअप करते हैं, प्रोफाइल को कैसे सेट कर सकते हैं, कैसे स्किल्स को ऐड करना है, कैसे प्रोजेक्ट के लिए बिडिंग करना है, पेमेंट गेटवे कौन-कौन सा हो सकता है उसे कैसे ऐड करेंगे।
तो मैंने पूरा आपको स्टेप बाय स्टेप काफ़ी डिटेल से और वो भी अपने smartphone से ही आप जो है यहाँ पे काम को कर सकते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी दोस्तों कोई भी आपको डाउट है तो बिल्कुल भी आप कमेंट्स के माध्यम से मुझसे पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.